हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 10 नवंबर और आज की इस वीडियो में हम 10 नवंबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। कल हम लोगों ने पढ़ा था कि जो विश्व मौसम संगठन है इसके द्वारा state of the global climate in 2022 ये रिपोर्ट रिलीज की गई है। अभी हाल ही में केरल का जो सड़क परिवहन निगम है इसने सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवा का पुरस्कार जीता है। पांच साल की अवधि के लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के स्वतंत्र निदेशक के वी कामत नियुक्त किए गए हैं। 103वां संविधान संशोधन, इसमें क्या पेश किया गया? खबरों में जो था आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% का quota. Forbes world best employers ranking में भारत की तरफ से एकमात्र कंपनी शामिल है रिलायंस इंडस्ट्रीज। ओवरऑल इसकी रैंकिंग 20वीं है। देश की पहली डबल डेकर एक्सप्रेसवे नोएडा में चलेगी और दुनिया की पहली वैदिक घड़ी उज्जैन में। जनजाति गौरव दिवस बिरसा मुंडा की स्मृति में 15 दिसंबर को मनाया जाएगा, सॉरी 15 नवंबर को मनाया जाता है जनजाति गौरव दिवस। लावा मोबाइल कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है कार्तिक आर्यन को। और फिर अभी हाल ही में गुरु नानक जी की 553वीं जयंती मनाई गई है। ये 10वां क्वेश्चन यहाँ पर मिस हो गया है, ये मैं मॉडिफाई कर दूंगी, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा आज का पहला कि 17वां प्रवासी भारतीय दिवस ये जो सम्मेलन आयोजित होगा, पहले ही बता चुकी हूँ कि जो मध्य प्रदेश की एक सिटी है जो कि भारत की सबसे स्वच्छ सिटी के नाम से आप इसे जानते हैं, इंदौर, ये इसे होस्ट करने जा रहा है और 8 से 10 January के बीच में ये आयोजित किया जाएगा। देखिए वैसे तो प्रवासी भारतीय दिवस 9 January को मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन 1915 में जो महात्मा गांधी जी थे ना, ये साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे। तो इस बार ये मतलब कि मुख्य रूप से इसका सम्मेलन है जो कि इंदौर में आयोजित किया जाएगा और इसमें मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने जा रहे हैं मोहम्मद इरफान अली। मोहम्मद इरफान अली जो कि कौन है? ये है गुयाना के राष्ट्रपति। और इसके अलावा 8 January से जो यूथ प्रवासी भारतीय दिवस आयोजित किया जाएगा इसमें जनेटा मस्कान रेहास और ऑस्ट्रेलिया के संसद सांसद है जो कि ये इसमें सम्मानित अतिथि के रूप में शामिल होंगे। थीम इसकी है diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ये थीम है। अब गुयाना की यदि आप लोकेशन देखेंगे तो ये साउथ अमेरिका में स्थित एक देश है। गुयाना की कैपिटल है जॉर्ज टाउन, करेंसी हो जाएगी गुयानीज डॉलर। साउथ अमेरिका में ना बहुत ज़्यादा कंट्री नहीं है, आप लोग इजीली याद कर सकते हैं। यहाँ जो स्थित कंट्रीज हैं, एक तो बेसिक आप जानते हैं इसे पक्षियों का महाद्वीप भी कहा जाता है। दुनिया की जो सबसे दूसरी सबसे लंबी रिवर है, रिवर अमेज़न, ये यहीं से प्रवाहित होती है। अमेज़न के जंगल भी यही है, मोस्टली हिस्सा ना इसका ये ब्राजील वाले क्षेत्र में आता है। तो ब्राजील आप कह सकते हैं कि साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा देश भी है। लगभग हर देश से साउथ अमेरिका की हर कंट्री इससे सीमा साझा करती, मात्र दो कंट्री को छोड़ करके। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है इक्वाडोर, और आप देख रहे हैं इक्वाडोर की सीमा ब्राजील से नहीं लग रही है। और यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं लंबा सा, ये है चिली। इन दोनों को छोड़ करके बाकी सभी से सीमा साझा करता है ब्राजील। अच्छा, यहाँ से आप देख पा रहे हैं इक्वेटर, यानी कि जो आपकी विषुवत रेखा है, ये भी गुजर रही है। तो साउथ अमेरिका की तीन कंट्री से, एक तो ब्राजील से गुजर रही है, दो और याद रखेंगे, एक यही इक्वाडोर और ये कोलंबिया। इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राजील, इन तीनों से ये गुजरती है। फिर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला क्षेत्र, ये है अर्जेंटीना का। अर्जेंटीना जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड गेहूं को मान्यता देने वाला विश्व का पहला देश बना। लियोनल मेसी, लियोनल मेसी जो कि रिसेंटली बायजूस की एक पहल थी, इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, तो ये अर्जेंटीना से ही बिलोंग करते हैं। फिर वेनेजुएला, इसकी लोकेशन यहाँ हो जाएगी। अच्छा, गुयाना नाम में आप लोग कंफ्यूज तो नहीं हुए ना, क्योंकि गुयाना के बाद है सूरीनाम यहाँ पर, और सूरीनाम के जस्ट बगल में फ्रेंच गुयाना, तो गुयाना अलग है और फ्रेंच गुयाना अलग है, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होइएगा। बेंजामिन नेतन्याहू ये कहाँ के प्रेसिडेंट है? ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं कहाँ के? इसराइल के हाल ही के दिनों में। ऋषि सुनक ये प्रधानमंत्री हैं, भारतीय मूल के हैं, कहाँ के बने हैं? तो ब्रिटेन के बने हैं। कमला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट है, कहाँ की? यूएसए की, ये भी भारतीय मूल की हैं। अच्छा, गुयाना से बनने वाला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट तो बताना ही भूल गई मैं आप लोगों को। 2021 में ना भारत ने पहली बार किसी साउथ अमेरिकी कंट्री से तेल खरीदा था। तो भारत ने पहली बार किस साउथ अमेरिकी कंट्री से? गुयाना से कच्चा तेल खरीदा था। अगला प्रश्न है, यूजर्स के बेहतर अनुभव के लिए भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीआई जिसे आप कहते हैं, इसके द्वारा जो चैट बॉट लॉन्च किया गया इसका नाम क्या है? तो यूआईडीआई ने जो चैट बॉट लॉन्च किया है इसका नाम हो जाएगा आधार मित्र। तो यूजर के बेहतर अनुभव के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड चैट आधारित चैट बोट होगा, इसका नाम आधार मित्र होगा। अच्छा, आधार कार्ड से बनने वाला एक क्वेश्चन है, एक एग्जाम में पूछा भी गया था कि इसमें कितने कोड होते हैं, मतलब डिजिट कितनी होती है। इसमें जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन कोड होता है ना, ये कितने डिजिट का होता है? तो ये बारह डिजिट का होता है। मतलब आधार आप इस पे ही कह सकते हैं, इसमें व्यक्ति की बायोमेट्रिक और इसके जितनी भी जानकारी, जितनी भी तो नहीं कह सकते, बायोमेट्रिक ही जानकारी इसमें होती है। और ये जो यू आई डी ए आई है, इसकी फुल फॉर्म बनती है unique identification authority of India. हाँ, ये मैं बताना चाह रही थी, डेमोग्राफिक जानकारी भी होती है। तो डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक दोनों ही जानकारी इसमें होती है। अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन सा देश तेल का शीर्ष आपूर्तिकर्ता देश बना है? मतलब कि कौन सा देश भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता देश बना है? तो इसमें से देखिए सऊदी अरेबिया और इराक दोनों को ही पीछे छोड़ते हुए जो रशिया है, जो कि अभी तक दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बना था, तो अब इसने मतलब इस लिस्ट में टॉप पर है कि भारत को सबसे ज्यादा तेल का आपूर्ति ये कौन कर रहा है, तो रशिया ही कर रहा है। भारत के कुल कच्चे तेल का आयात रशिया से 22% है, इराक से 20.5 और सऊदी अरब से 16%, यानी कि सबसे ज्यादा भारत किससे ले रहा है? रशिया से। रशिया की capital Moscow, currency rouble, prime minister Vladimir, नहीं नहीं माफ कीजिएगा, मिखाइल मिशुस्टिन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हो जाएंगे। और इंदिरा एविया इंदिरा ये एक्सरसाइज है जो कि भारत और रशिया के बीच में आयोजित की जाती है। एक एंटी कॉन्टिनेंटल मिसाइल आप रिलेट कर सकते हो सरमत, जो कि अभी हाल ही के दिनों में जिसका ट्रायल है रशिया के द्वारा किया गया है। A K two zero three assault rifle को लेकर के भारत रशिया के बीच में डील है। इसके अलावा एस फोर हंड्रेड डील जो है भारत की, ये भी रशिया के साथ रही है। जानवरों के लिए पहली कोरोना वैक्सीन दुनिया की ये रशिया ने ही लॉन्च की थी। अगला प्रश्न, कौन सा क्रिकेटर एक कैलेंडर वर्ष में एक हजार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बनाने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? इसमें सभी छाए हुए हैं स्काई सूर्य कुमार यादव। एक कैलेंडर वर्ष में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय एक हजार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय बनाने वाले ये पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अभी मेलबर्न में जिम्बाब्वे के खिलाफ इन्होंने ये उपलब्धि हासिल कर ली है। और विराट कोहली की यदि मैं बात करूं, विराट कोहली का कौन सा फैक्ट हाल ही के दिनों में मैंने आप लोगों को बताया था कि इन्हें अक्टूबर के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। प्लेयर ऑफ द मंथ पहली बार ये नॉमिनेट हुए थे और इसके विजेता भी रहे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए कैप्टनसी है जो कि रोहित शर्मा के हाथ में है। वैसे ही आईपीएल में मुंबई इंडियंस के साइड से खेलते हैं और इसके कैप्टन भी हैं। अगला प्रश्न है, आईसीसी हॉल ऑफ फेम में अभी हाल ही में किस क्रिकेटर को शामिल किया गया है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम में रिसेंटली अब्दुल कादिर, शिवनारायण चंद्रपाल और चार्लोट एडवर्ड, इन सभी को ही शामिल किया गया है। तो पाकिस्तान के हैं अब्दुल कादिर, वेस्ट इंडीज के हैं शिवनारायण चंद्रपॉल और इंग्लैंड की है चार्लोट एडवर्ड्स, इन तीनों को ही शामिल किया गया है। जिसमें कि अब्दुल कादिर इनका तीन साल पहले निधन हुआ और जो वेस्ट इंडीज के शिवनारायण चंद्रपॉल हैं, टेस्ट पारियों में सात अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड इनके नाम है। एडवर्ड्स ने 2009 में महिला विश्व कप और उसी वर्ष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था। ICC hall of fame cricket के लंबे और शानदार इतिहास से खेल के दिग्गज की जो उपलब्धि होती है इसे मान्यता देता है। 2009 में इसे लॉन्च किया गया था। अच्छा, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल कितने भारतीय हैं।
इसके पहले आईसीसी के बारे में जान लेते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल 1909 में स्थापना हुई, दुबई यूएई में हेडक्वार्टर और ग्रेग बार्कले इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। 2023 में जो मेंस हॉकी, मेंस हॉकी नहीं, पुरुषों का जो वर्ल्ड कप होगा, आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप, इसे इंडिया होस्ट करेगा। और 2022 में महिलाओं का ये हो ही चुका है। ये कहाँ आयोजित किया गया था? न्यूजीलैंड में। इसमें विजेता कौन रहा था? ये ऑस्ट्रेलिया रहा था। अब हम जान लेते हैं कितने भारतीय आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल। एक तो कपिल देव है, एक बिशन सिंह बेदी है, सुनील गावस्कर, तीन ये हो गए। चौथे आप रिलेट करोगे अनिल कुंबले, पांचवे राहुल द्रविड़, छठवें सचिन तेंदुलकर। कितने हो रहे हैं? कपिल देव, बिशन सिंह बेदी, हम्म, कपिल देव, बिशन सिंह बेदी, राहुल द्रविड़ हो गए, अनिल कुंबले, सुनील गावस्कर, सचिन तेंदुलकर। एक मीनू माकंड भी तो शामिल किए गए हैं, मीनू माकंड। ये सात भारतीय हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह सात, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो रिसेंटली जो डी वाई चंद्रचूड़ है, इन्होंने स्थान ले लिया है भारत के अभी तक जो मुख्य न्यायाधीश थे। उनचासवें क्रम के यू यू ललित और पचासवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं डी वाई चंद्रचूड़। आठ नवंबर को यू यू ललित रिटायर हुए और इन्हीं को रिप्लेस कर दिया है डी वाई यानी कि धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ ने। दो साल के लिए ये भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे। इनके जो पिताजी थे ना why we Chandrachud, ये भारत में सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले मुख्य न्यायाधीश रहे थे, जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ पचासी तक भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने सेवा दी थी। वैसे हम बात करें भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो हीरा लाल जे कानिया यानी कि एच जे कानिया उन्नीस सौ पचास से इक्यावन तक थे। भारत के जो अटॉर्नी जनरल हैं, महान्यायवादी, जिसका उल्लेख आर्टिकल 76 में है, ये कौन बने हैं? आर वेंकट रमनी। भारत के जो CAG controller and auditor general, ये गिरीश चंद्र मुर्मू, जीसी मुर्मू हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण में फोकस कंट्री कौन होगी? तो फोकस कंट्री इसमें होने जा रही है फ्रांस। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव फ्रांस इसमें फोकस कंट्री के रूप में शामिल किया जाएगा। एडिशन इसका होगा तिरपनवा और होगा कहाँ? जैसे कि हमेशा ही ये गोवा में आयोजित किया जाता है और इस महोत्सव में बिहार पहली बार अपना पवेलियन लगाने जा रहा है। फ्रांस यूरोप महाद्वीप का एक देश है। इसकी जो कैपिटल हो जाएगी ये हो जाएगी पेरिस, करेंसी हो जाएगी यूरो। फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है ये हो जाएंगे इमैनुअल मैक्रोन।
और प्राइम मिनिस्टर एलिजाबेथ बोर्न हो जाएंगी, Elizabeth Borne. ISA international solar alliance में भारत तो अध्यक्ष है ही, इसमें सह अध्यक्ष के रूप में किस कंट्री को शामिल किया गया है? तो फ्रांस को शामिल किया गया है। अभी जो समर ओलंपिक हुआ था जापान के टोक्यो में हुआ था, इससे जो नेक्स्ट होगा ना 2024 में ये फ्रांस की कैपिटल पेरिस होस्ट करेगी। गुयाना के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया है। जर्मनी, ये भी फ्रांस से लगी हुई, लगी हुई तो नहीं, लेकिन ये है जर्मनी की लोकेशन, यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। यहाँ के जो चांसलर है ओलाफ जोल्फ तीन वर्षों में चीन का दौरा करने वाले पहले जी सेवन नेता बने। और जापान का एक टाइफून हिन्नाम जोर मैंने आप लोगों को बता रखा है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड है, विश्व रेडियोग्राफी डे कब मनाया जाता है? तो ये 8 नवंबर को मनाया जाता है। इस बार की थीम है ये रोगी सुरक्षा में सबसे आगे रेडियोग्राफर है। तो जर्मनी के जो बुजुर्ग यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर थे विल्हेम कोनराड, इन्हीं के द्वारा अठारह सौ पंचानवे में एक्सरे की खोज की गई थी। इसी के वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है और इन्हें उन्नीस सौ एक में इनके इस उपलब्धि के लिए फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। पांच नवंबर को सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया है। और सात नवंबर यहाँ नहीं लिखा, सात नवंबर क्या मनाया गया है? राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में रॉकेट लॉन्च करने वाली पहली भारतीय निजी अंतरिक्ष कंपनी कौन बन जाएगी? <clears throat> स्काई रूट एरोस्पेस। कहा की कंपनी ये हैदराबाद स्थित भारत का एक प्रसिद्ध स्टार्टअप है जो कि पिछले दिनों से काफी कुछ ज्यादा चर्चे में रहा था। अभी पिछले ही साल केंद्र सरकार ने जो प्राइवेट स्पेस एजेंसीज हैं इन्हें भी एक तरह का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराने की कोशिश की है और इसी बीच उभर कर आया है स्काई रूट एरोस्पेस। आप लोगों को याद होगा कि भारत का पहला क्रायोजेनिक इंजन जो था, आ, क्या नाम था उसका, धवन वन, ये भी स्काई रूट एरोस्पेस के द्वारा ही डेवलप किया गया था। और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कदम से कदम मिला करके आगे काम करने के लिए इसने भारत की स्पेस एजेंसी इसरो के साथ भी टाई अप कर रखा है। ठीक है, तो स्काई रूट एरोस्पेस अब भारत का पहला निजी तौर से विकसित रॉकेट विक्रम एस लॉन्च करने जा रही है। अब इसकी काफी कुछ उपलब्धियां जो कि आने वाले समय में आप पढ़ने वाले हैं। रॉस कॉस्मस ये रशिया की space agency, China national space administration ये चाइना की हो जाएगी और फ्रांस की स्पेस एजेंसी का नाम सी एन ई एस है। अगला प्रश्न मैंने रिवीजन के लिए रखा है जो कि स्पोर्ट्स का है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी क्रिकेट से रिलेटेड ट्रॉफी जो कि अभी हाल ही में मुंबई ने जीत ली है। मुंबई ने किसे हरा करके? मुंबई ने हिमाचल को प्रदेश को हरा करके ये खिताब अपने नाम किया है अजिंक्य रहाणे के नेतृत्व में। क्रिकेट से रिलेटेड अन्य ट्रॉफी हैं जैसे कि Asia cup, C K Naidu, Deodhar, Duleep J D Birla, Irani और फिर रणजी ट्रॉफी। रणजी ट्रॉफी अभी हाल ही में किसने जीती थी? मध्य प्रदेश ने जीती थी। विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती थी? तो ये हिमाचल प्रदेश ने जीती थी। एक संतोष ट्रॉफी है, ये फुटबॉल से रिलेटेड है जो कि केरला ने जीती थी।
मैंने कल आप लोगों से सवाल पूछा था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ओलाफ जोल्फ, अभी मैंने बताया है। आज का सवाल है, चर्चे में रहा डोनी पोल एयर एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यदि आपको पीडीएफ चाहिए या आप Telegram से मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो Telegram ऐप होगा आपके में, उसमें जाइए, वहां जाकर के kalyanimam पीडीएफ सर्च कीजिए, यहाँ आप मुझसे जुड़ सकते हैं। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.